नमस्कार दोस्तों, ReEducation academy में एक बार फिर से आप सभी लोगों का स्वागत है। और आज के इस क्लास और लेक्चर में हम लोग भारतीय अर्थव्यवस्था को प्रारंभ कर रहे हैं और ये टॉपिक सिविल सेवाओं के पाठ्यक्रम पर आधारित होगा। जैसा कि आप लोगों को जानकारी है कि इसके पूर्व में हम लोग अर्थशास्त्र एनसीईआरटी के जो है विभिन्न प्रकार के चैप्टर्स को देख चुके हैं। एक्चुअली जब हम एनसीईआरटी का अध्ययन करते हैं तब हम किसी विषय के केवल व्यवहारिक पक्ष को ही नहीं बल्कि उसके कहीं कहीं पर सैद्धांतिक पक्षों का अध्ययन करते हैं, इसीलिए सम्मिलित रूप में उसको हम एनसीईआरटी अर्थशास्त्र कहते हैं। लेकिन आज के इस लेक्चर से हम लोग सिविल सेवाओं के पाठ्यक्रम पर आधारित भारतीय अर्थव्यवस्था को प्रारंभ कर रहे हैं। तो ऐसी स्थिति में हम लोग अर्थशास्त्र एवं अर्थव्यवस्था, ये चैप्टर का नाम यहाँ पर लिखा हुआ है। आज के इस लेक्चर में हम लोग चूँकि पूर्व में अर्थशास्त्र एनसीईआरटी का पढ़ रहे थे तो हम अर्थशास्त्र को अर्थव्यवस्था से जोड़ते हुए आज का एक सामान्य परिचय प्रारंभ करने का प्रयास करेंगे। तो ये देखने का सबसे पहले हम प्रयास करेंगे कि अर्थशास्त्र बेसिकली क्या है और किस तरीके से वो अर्थव्यवस्था से जुड़ा हुआ है और भारतीय संदर्भ में हम लोग इस अर्थव्यवस्था को पढ़ने का प्रयास करेंगे। तो अर्थशास्त्र जो है वो सामाजिक विज्ञान की वह शाखा, सामाजिक विज्ञान के अंतर्गत अर्थशास्त्र है, राजनीति शास्त्र है, इतिहास है और भूगोल है। तो इस चार प्रकार के विषयों को सम्मिलित किया जाता है और उन्हीं में से एक विषय जो है वो अर्थशास्त्र है। तो अर्थशास्त्र सामाजिक विज्ञान की वह शाखा है जिसके अंतर्गत हम लोग उत्पादन के विभिन्न साधनों की व्यवस्था करते हैं, उसका प्रबंधन करते हैं, उसका प्रयोग करते हैं और आवश्यकता के अनुसार विभिन्न प्रकार की वस्तुओं का उत्पादन सुनिश्चित करते हैं। तो यह व्यवस्था होती है अर्थशास्त्र के अंतर्गत। तो इसमें हम लोगों ने जो है देखा कि उत्पादन के साधन की व्यवस्था है, प्रबंधन है, प्रयोग है और उत्पादन है। जब इनका प्रयोग किया जाएगा तो ये जो है उत्पादित होंगी। तो उत्पादन के साधनों की व्यवस्था किया जाएगा, उसका प्रबंधन किया जाएगा, उसका प्रयोग किया जाएगा। तत्पश्चात अपनी आवश्यकता के अनुसार हम लोग विभिन्न प्रकार की वस्तुओं और सेवाओं का उत्पादन करते हैं। तो ये समुच्चय जो है वो आपका कहलाता है अर्थशास्त्र। यद्यपि अर्थशास्त्र जो है उसकी जो सीमाएं हैं, उसका जो विषय क्षेत्र है उस समय के अनुसार बढ़ता रहा है, लेकिन अगर हम बेसिकली देखने का प्रयास करें, मूल रूप में देखने का प्रयास करें, तो कहीं ना कहीं इसकी परिभाषा इन्हीं रूप में देखने में मिलती है। अब यहाँ पर यह देखना है कि उत्पादन के साधन उत्पादन के साधनों की अगर बात की जाए तो यहाँ पर जो है उत्पादन के साधन में 5 प्रकार की चीजें, ये बेसिक एक्चुअली फैक्ट है इसलिए हम बता रहे हैं कि भूमि है, श्रम है, पूंजी है, साहस या उद्यम जिसको कहा जाता है, और लास्ट है जोखिम। आप अपने जीवन में जो है अगर कोई भी व्यक्ति कहीं पर कोई भी चीज प्रारंभ करता है, कोई बिजनेस प्रारंभ करता है, कोई उद्योग धंधा लगाता है, तो कहीं ना कहीं उसकी जो गतिविधियां होगी वो इन्हीं के इर्द गिर्द घूमेंगी। हम अगर मान लीजिए एक छोटा सा उदाहरण अगर लेने का प्रयास करते हैं कि कोई जो है दुकान प्रारंभ करते हैं तो वो उसके लिए कहीं ना कहीं एक या दो जो है स्टोर या कक्ष होना चाहिए, तो कहीं ना कहीं वो जो है उसका एग्जिस्टेंस भूमि होगी और उसमें जो है श्रम की भी आवश्यकता होगी। अब पूंजी तो अवश्य ही उसमें जो है हमको लगाना होगा, जिसको निवेश कहा जाता है, और ये सबसे इम्पोर्टेंट फैक्टर है, क्योंकि इन सभी के होते हुए भी अगर कोई भी व्यक्ति इन्हें प्रयोग करने का साहस पैदा नहीं करता है तो निश्चित तौर पर कोई भी उद्यम प्रारंभ नहीं हो सकता है, कोई भी बिजनेस प्रारंभ नहीं हो सकता है। तो ऐसी स्थिति में साहस का होना बहुत ही आवश्यक है, जिसे उद्यम भी कहा जाता है। और इन सभी के साथ में जो है ये भी जुड़ी होती है जोखिम, क्योंकि यदि किसी भी बिजनेस में जोखिम नहीं होगा तो निश्चित तौर पर उसमें जो है अलग प्रकार से या आगे आने वाले समय में बहुत आगे जाने की संभावना नहीं होगी, क्योंकि जोखिम ही एक ऐसा विषय है जो ये बताता है कि हर कोई व्यक्ति जो है वो भूमि, श्रम और पूंजी का प्रयोग करके उत्पादन या कोई बिजनेस या कोई एंटरप्रेन्योरशिप या उद्यम प्रारंभ नहीं कर सकता है। तो ऐसी स्थिति में साहस और जोखिम यह जो है भी एक महत्वपूर्ण फैक्टर है, जिसे उत्पादन के साधनों के अंतर्गत हम लोग जोड़ कर देखने का प्रयास करते हैं। तो इसलिए उत्पादन का साधन होता है मैनेजमेंट, प्रबंधन होता है, जो कि इन सभी का जो है प्रबंधन करता है कि कौन किस रूप में प्रयोग होगा, किसकी क्या भूमिका होगी, किसकी कितनी मात्रा उसमें उपयोग में लाया जाना है, ये चीज बताता है उसका प्रबंधन। और प्रयोग का मतलब इन सभी को जो है प्रबंधित करते हुए उस बिजनेस में निवेश करना, प्रयोग में ले आना, उसकी जो है मात्रा, उसकी सीमा, उसकी गुणवत्ता को ध्यान में रखते हुए प्रयोग करना, और इनके बाद जो है इसमें उत्पादन की जो है गतिविधियां संपन्न होती हैं। तो कहने का तात्पर्य है कि उत्पादन के साधनों की व्यवस्था, प्रबंधन और प्रयोग के माध्यम से जो आउटपुट प्राप्त होता है उसे हम जो है क्या कहते हैं, उत्पादन कहते हैं। उसे हम क्या कहते हैं, उत्पादन कहते हैं। अब उत्पादन जो है दो प्रकार की जो है होती है। एक होता है वस्तु, और दूसरी होती है सेवा। यानी कि वस्तु भी होता है और सेवा भी होता है। उत्पादन के अंतर्गत जिन विषयों को हम देखते हैं, जिन विषयों की भौतिक रूप से कोई उपस्थिति होती है, वो वस्तुओं की श्रेणी में आती है, और जो दिखाई नहीं पड़ता है वो सेवा के रूप में जानी जाती है। इसीलिए इसे जो है कभी-कभी अदृश्य भी जो है कहा जाता है, अदृश्य मत कहा जाता। अब वस्तुओं के अंतर्गत अगर देखा जाए तो वस्तुओं के अंतर्गत जो है उपभोक्ता वस्तुएं हैं और पूंजीगत वस्तुएं हैं। दो प्रकार की वस्तुएं उत्पादित होती हैं। उपभोक्ता का मतलब ये हो गया, यहाँ पर थोड़ा सा एक और चीज बताना होगा, यद्यपि जब हम एनसीईआरटी के चैप्टर पर चर्चा कर रहे थे तो बेसिकली हमने इसका अध्ययन किया हुआ था, लेकिन यहाँ पर संदर्भ आया हुआ है इसलिए हम पुनः जो है इसका उल्लेख कर देते हैं कि उपभोक्ता वस्तुओं के अंतर्गत जो है एक सामान्य उपभोग की वस्तुएं आती हैं और दूसरी जो है टिकाऊ वस्तुएं आती हैं। सामान्य उपभोग की वस्तुएं, जैसे हम अगर मार्केट से बिस्किट लेते हैं तो बिस्किट का जो है एक बार में प्रयोग करके समाप्त हो जाएगा, लेकिन जब हम रेडियो या टेलीविज़न या इस तरीके से ऐसे कोई जो है डिवाइस और इलेक्ट्रिक जो है अप्लायंसेस लेते हैं जिनका कि हम प्रयोग शुरू करते हैं और कुछ समय तक चलता है, वो टिकाऊ उपभोक्ता वस्तुओं की श्रेणी में आता है। तो ये हो गया उपभोक्ता के अंतर्गत दो प्रकार की जो श्रेणी, एक हो गया जो है सामान्य उपभोक्ता वस्तुएं और एक हो गया टिकाऊ उपभोक्ता वस्तुएं। अब यहाँ पे उपभोक्ता वस्तुएं और पूंजीगत वस्तुओं को जो है विश्लेषित करने के लिए या इनके बीच में अंतर स्पष्ट करने के लिए हम पिछले क्लासेस में आपको मध्यवर्ती वस्तुएं और अंतिम वस्तुओं की भी चर्चा किए थे और उसके बारे में बताया था, तो जिससे आपको पता चलेगा इन दोनों के बारे में कि पूंजी उपभोक्ता वस्तुएं और पूंजीगत वस्तुएं। जब हम की अर्थव्यवस्था के विभिन्न क्षेत्रों से वस्तुओं का उत्पादन करते हैं और वह वस्तुएं सीधी जो है उपभोक्ता के पास जाती हैं तो वो अंतिम वस्तु हो जाती है। लेकिन कुछ ऐसी भी वस्तुएं हो सकती हैं जो कि उत्पादन की प्रक्रिया में किसी अन्य वस्तुओं के उत्पादन के लिए उपयोग में लाई जाती हैं, वो जो है पूंजीगत वस्तुएं हो जाती हैं। इसके अंतर्गत आपके जो है मशीनरी सबसे महत्वपूर्ण जो है उदाहरण है मशीनरी। अगर हम किसी मशीन का जो है उत्पादन करते हैं तो ये वस्तु का उत्पादन तो हो ही रहा, लेकिन चूंकि इसका प्रयोग जो है किसी अन्य वस्तुओं के उत्पादन में भी किया जाता है, इसलिए ये जो है पूंजीगत वस्तुओं की श्रेणी में आ जाती है। तो यहाँ पे अंतिम वस्तु और मध्यवर्ती वस्तु के <clears throat> बीच में ये अंतर आपको पहले भी बताया गया था, जिसे जानना भी जरूरी है, क्योंकि जब हम नेशनल इनकम में चर्चा करते हैं तो वहां हमेशा फाइनल गुड्स की बात की जाती है, मध्यवर्ती वस्तुओं की नहीं, क्योंकि हमें अर्थव्यवस्था के एक एग्जैक्ट फिगर की जरूरत होती है कि अर्थव्यवस्था के आकार को समझने के लिए हम लोग केवल उन्हीं वस्तुओं के मूल्य की गणना करें जो कि अंतिम वस्तुओं के रूप में है, जिससे कि हम अर्थव्यवस्था के सही जो है आकार और स्वरूप के बारे में परिचित हो सकते हैं। इसलिए अंतिम वस्तु और मध्यवर्ती वस्तु के बीच में अंतर आपको पता हो गया होगा कि जो वस्तुएं सीधे उत्पादन के बाद उपभोक्ता के पास जाती हैं वह अंतिम वस्तु होती हैं, और जिन वस्तुओं का उत्पादन होता है और पुनः वह वस्तुएं अन्य वस्तुओं के उत्पादन में लग जाती हैं वह मध्यवर्ती वस्तुएं कहलाती हैं। और यहाँ पे वस्तुओं के संदर्भ में हमने उपभोक्ता वस्तुएं और पूंजीगत वस्तुओं को भी उसी रूप में देखने का प्रयोग किया। ये अंतिम हो जाती है और ये जो है मध्यवर्ती रूप में जो है कहीं ना कहीं मशीनरी या इसी तरीके से अन्य प्रकार के वस्तुओं का उत्पादन करती हैं, जिनके द्वारा अन्य वस्तुओं का उत्पादन होता है जो कि उपभोक्ता के रूप में प्रयोग में लाई जाती हैं। तो ये चीज़ें शायद आपको समझ में आ गई होंगी। अब हम सेवा पर चर्चा करते हैं। अर्थव्यवस्था के विभिन्न प्रकार के जो क्षेत्रों में उत्पादन के विभिन्न साधनों का प्रयोग करके जब उत्पादन हो रहा हो और उससे लोगों की आवश्यकताओं की पूर्ति भी हो रही हो, परंतु यह दिखाई न पड़े कि किस प्रकार की जो है वस्तु या किस प्रकार के उत्पाद का उत्पादन हो रहा है, प्रोडक्ट्स का प्रोडक्शन, उत्पाद का उत्पादन। यहाँ पर हम वस्तु और सेवा को नहीं लेकर के आएंगे, क्योंकि जब हम परिभाषा किसी चीज का दे रहे हैं तो उसके परिभाषा के पूर्व में हम उसी शब्द का प्रयोग नहीं कर सकते। यानी कि अर्थव्यवस्था के विभिन्न प्रकार के उत्पादन के साधनों का प्रयोग करके जब हम किसी उत्पाद का उत्पादन करते हैं जिससे किसी भी प्रकार के लोगों की जरूरत को पूरा किया जाता है, किंतु वह उत्पाद अपने भौतिक स्वरूप में दिखाई नहीं पड़ता है, तो वो क्या कहलाता है? वो सेवा कहलाता है। और चूंकि वो दिखाई नहीं पड़ता इसीलिए इसको जो अदृश्य मदों की श्रेणी में भी रखा गया है। अदृश्य। अब इसके अंतर्गत जैसे चिकित्सा सेवाएं, किसी भी व्यक्ति को अगर किसी भी प्रकार की मानसिक समस्या है वो डॉक्टर के पास जाते हैं तो डॉक्टर उनको सलाह देते हैं, लेकिन वो सलाह दिखाई नहीं पड़ता है। वो सलाह कहीं भी ये नहीं होता कि ये सलाह रखा हुआ है इसको ले लीजिए अपने बैग में रख लीजिए। तो सलाह कहीं ना कहीं जो है वो अदृश्य उत्पाद की श्रेणी में आता है जिसे सेवा कहा जाता है। अर्थात यहाँ पर उस पेशेंट की, उस पीड़ित व्यक्ति की आवश्यकता भी पूरी हो रही है, परंतु इसमें किसी वस्तु का दिखावटी रूप में उत्पादन नहीं हो रहा है, इसलिए इन्हें जो है हम सेवा या अदृश्य मदों की श्रेणी में कहते हैं, जो कि वस्तु और सेवा के रूप में उत्पादन के विभिन्न साधनों का प्रयोग प्रबंधन के द्वारा उत्पादन के रूप में सामने आती हैं। तो उम्मीद करते हैं कि ये अर्थव्यवस्था को आप लोग समझ चुके होंगे।
ये अर्थव्यवस्था की एक जो है परिभाषा थी, अर्थव्यवस्था के बारे में एक जो है सामान्य परिचय था, अर्थशास्त्र के बारे में एक सामान्य परिचय था। अब हम इस अर्थशास्त्र के माध्यम से अर्थव्यवस्था को जोड़ने का प्रयास करते हैं, जो कि हम भारतीय अर्थव्यवस्था के रूप में पढ़ेंगे, क्योंकि हमारे सिविल सेवाओं के पाठ्यक्रम में या अन्य सभी परीक्षाओं में अर्थव्यवस्था से सवाल पूछे जाते हैं, अर्थशास्त्र से भी, क्योंकि अर्थशास्त्र में सिद्धांत भी आते हैं। मार्शल ने कोई सिद्धांत दे दिया, जेके मेहता ने कोई सिद्धांत दे दिया, पीगू ने कोई सिद्धांत दे दिया, या इसी तरीके से रॉबिन्सन या अलग अलग कई अर्थशास्त्री हैं जिन्होंने सिद्धांत का प्रतिपादन किया है। तो हमें सिद्धांत नहीं पढ़ना है, बल्कि इस सिद्धांतों का प्रयोग करके एक देश यानी कि भारत की जो अर्थव्यवस्था के आर्थिक पक्षों का अध्ययन करने का प्रयास करना है, और यही चीज़ जो है अर्थव्यवस्था कहलाती है। कहने का तात्पर्य है कि अगर हम इसे परिभाषा के रूप में देखने का प्रयास करें तो अर्थशास्त्र के सैद्धांतिक पक्षों का प्रयोग करते हुए किसी देश के आर्थिक पक्षों का अध्ययन करना ही अर्थव्यवस्था कहलाता है। और हम जिस अर्थव्यवस्था का अध्ययन करने जा रहे हैं वो बेसिकली भारत की अर्थव्यवस्था है, क्योंकि हमारे यहाँ परीक्षाओं में जो सवाल पूछे जाएंगे वो भारत की अर्थव्यवस्था से पूछा जाएगा। और इंटरनेशनल लेवल पर अगर किसी देश की अर्थव्यवस्था को भारत से संबंधित करके सवाल पूछा जाता है तो वो इंटरनेशनल लेवल पर द्विपक्षीय या बहुपक्षीय आर्थिक संबंधों से पूछा जाता है, वो समसामयिक विषयों के अंतर्गत आने वाले टॉपिक से सवाल संबंधित होता है। खैर, यहाँ पर हम अर्थव्यवस्था को देखने का प्रयास करते हैं। अर्थव्यवस्था के अंतर्गत अगर हम देखें तो भारत 15 अगस्त 1947 ईस्वी को जो है स्वतंत्र हुआ। भारत के समक्ष कई प्रकार की आर्थिक समस्याएं थी, क्योंकि उसके पूर्व में हमारे यहाँ ब्रिटिश औपनिवेशिक शासनकाल विद्यमान था और उपनिवेश का सीधा अर्थ ही यही होता है कि किसी देश में इस तरीके से शासन संचालित करना जिससे कि शासन करने वाला व्यक्ति अपने आर्थिक हितों की पूर्ति कर सके, और इसी प्रकार के आर्थिक हितों की पूर्ति ब्रिटिश शासन के द्वारा किया जा रहा था। और भारत में केवल उन्हीं बुनियादी और बेसिक या आवश्यक ही कार्य किए जा रहे थे जिससे कि उनकी सत्ता को यहाँ पे बनाए रखा जा सके और उसको वैधता मिलता रहे, यानी कि उनके खिलाफ कोई क्षोभ या विद्रोह का भाव न उत्पन्न हो सके। तो कहने का तात्पर्य एक जो है अपने शासन को बनाए रखने के लिए केवल केवल और जो है न्यूनतम यहाँ पे कार्य करते थे और यहाँ के अर्थव्यवस्था से ज़्यादा से ज़्यादा धन जो है वो निकाल कर ब्रिटेन या अपने देश में ले जाने का प्रयास करते थे। तो भारतीय अर्थव्यवस्था के संदर्भ में जो कही जाती है बातें वो तीन प्रकार की हैं, जिसे हम देख लेंगे कि मिश्रित अर्थव्यवस्था, विकासशील देश और तीसरा है आर्थिक एवं सामाजिक ढांचा का जो है समाजवादी होना। ये तीनों पॉइंट्स हैं जो भारत की अर्थव्यवस्था के बारे में समान रूप से जो है इसकी विशेषता को बताने के लिए प्रयोग में लाए जाते हैं और अक्सर यहाँ से सवाल भी प्रश्न पूछे जाते हैं। जब हम अर्थशास्त्र में या अर्थव्यवस्था में देखते हैं तो भारतीय अर्थव्यवस्था मिश्रित अर्थव्यवस्था के रूप में आती है, और जब हम देश के संदर्भ में देखते हैं तब यह क्या कहलाता है, विकासशील कहलाता है। और जब हम राजनीतिक ढांचे के रूप में देखते हैं तब यह क्या कहलाता है, समाजवादी ढांचा। तो ये तीनों ही चीजें, लेकिन परीक्षा में कई बार ऐसे सवाल पूछे गए हैं जिनमें ये तीनों ही विकल्प हैं। अब ऐसी स्थिति में अगर अर्थशास्त्र के पॉइंट ऑफ व्यू से क्वेश्चन पूछा जा रहा है तो आपका उत्तर क्या होगा, मिश्रित अर्थव्यवस्था, क्योंकि यही जो शब्द है वो अर्थव्यवस्था या अर्थशास्त्र में प्रयोग होता है, विकासशील देश के लिए प्रयोग होता है, समाजवादी राजनीतिक ढांचे के लिए प्रयोग में लाया जाता है। यद्यपि ये शब्द नहीं है तो इनमें से जो भी विकल्प उपलब्ध होगा हम उन्हीं जो है विकल्पों को अपने उत्तर के रूप में देखेंगे और वही आपके जो है प्रश्न का सही उत्तर होगा। तो हम थोड़ा सा जो है इन तीनों शब्दों के भी अर्थ को समझ लेंगे, जिससे जो है भारत की अर्थशास्त्र को तो हमने देख लिया, अर्थव्यवस्था की परिभाषा देख लिया, अब भारतीय अर्थव्यवस्था के बारे में जो है या भारतीय अर्थव्यवस्था का क्या स्वरूप है इसको हम यहाँ पे देखने का प्रयास करते हैं। मिश्रित अर्थव्यवस्था किसी भी देश की एक ऐसी अर्थव्यवस्था होती है जहां पर सार्वजनिक एवं निजी दोनों ही क्षेत्र एक साथ मिलकर के काम करते हैं। सार्वजनिक और निजी दोनों क्षेत्र मिलकर के काम करते हैं, यानी कि पब्लिक एवं प्राइवेट सेक्टर दोनों ही मिलकर के इससे काम करते हैं। और भारत की अर्थव्यवस्था में इसे अपनाने के पीछे यही जो है कारण और मंशा थी कि बेसिकली निजी क्षेत्र के उद्यमिता और साहस का जो है प्रयोग किया जाए, जिससे देश में विकास को जो है तीव्र गति से बढ़ाना संभव हो सके। लेकिन उसके साथ साथ सार्वजनिक क्षेत्र को इसलिए भी प्रयोग में लाया गया क्योंकि कुछ ऐसे क्षेत्र थे जहां पर भारी निवेश की आवश्यकता थी और वहां पर लाभ कम प्राप्त होने की जो है संभावना थी। ऐसी स्थिति में वहां पर निजी क्षेत्र जो है वो काम करने के लिए तैयार नहीं था। और चूंकि भारत एक असंतुलित विकास वाला जो है देश था कि उसमें असमानता थी, कहीं पर पहाड़ी क्षेत्र था, कहीं पर मैदानी क्षेत्र था, कहीं पर क्षेत्रवाद की समस्या थी, कहीं जंगली भूमि था, तो इस तरीके से काफ़ी कुछ जो है ग्रामीण था, कहीं शहरी था, तो इस तरीके से असमानताएं थी। और पिछड़े हुए क्षेत्रों में जो है विकास को स्थापित करने के लिए या विकास शुरू करने के लिए यह आवश्यक था कि वहाँ पर सरकार जो है स्वयं पहल करे, विशेष रूप से इंफ्रास्ट्रक्चरल लेवल की जो है समस्या, आधारिक संरचना जिसको कहा जाता है, और संरचनात्मक ढांचे का विकास, जैसे सड़कों का निर्माण एक बहुत बड़े इन्वेस्टमेंट की जो है आवश्यकता होती है, एयरपोर्ट का डेवलपमेंट हुआ, या इसी तरीके से जो भी चीज़ें हैं जहाँ पर बहुत ज़्यादा निवेश की आवश्यकता होती, वहाँ निजी क्षेत्र सामने नहीं आ रहा था। तो इस तरीके से विभिन्न प्रकार के जो है पिछड़े हुए क्षेत्रों में अवसंरचनात्मक ढांचे एवं विकास को जो है प्रारंभ करने के लिए देश में सार्वजनिक क्षेत्र की भूमिका को भी स्वीकार किया गया और देश में निजी क्षेत्र के उद्यमिता एवं साहस का जो है प्रयोग करने के लिए उसके महत्व को स्वीकार करते हुए तथा देश में तीव्र गति से आर्थिक विकास को जो बढ़ावा देने के लिए यहाँ पर निजी क्षेत्र को जो भी प्रयोग में लाया गया और इस प्रकार की जो व्यवस्था होती है वो मिश्रित अर्थव्यवस्था के रूप में जानी जाती है। और मिश्रित में जो है निजी और सार्वजनिक दोनों ही क्षेत्र आते हैं। मिश्रित की परिभाषा जब भी कहीं दिया जाएगा तो वो वहाँ पर यही होगा कि एक ऐसा अर्थव्यवस्था का स्वरूप जहाँ पर सार्वजनिक और निजी क्षेत्र दोनों एक साथ काम कर रहे होते हैं, वही जो है मिश्रित अर्थव्यवस्था के रूप में जाना जाता है। अब इसमें निजी क्षेत्र लाभ के सिद्धांत पर काम करता है, सार्वजनिक क्षेत्र हमेशा जन कल्याण के जो है सिद्धांत पर काम करता है। तो ये दोनों में जो एक बेसिक जो है अंतर होता है। अब इसी के साथ हम लोग देखेंगे यहाँ पर विकासशील जो है, अगर भारत की अर्थव्यवस्था नहीं, ये शब्द जो है भारत देश के लिए प्रयोग में लाया जाता है, जहां पर ये अर्थव्यवस्था के लिए प्रयोग लाया जाता है वहीं पर विकासशील जो है वो देश के लिए एक भौगोलिक शब्दावली है। तो विकासशील देश एक ऐसा देश जहां पर जो है प्राकृतिक एवं मानवीय संसाधन विकास के जो है दौर में आगे बढ़ चुका हो, किंतु वो विकास के उच्चतम स्तर तक अभी न पहुंचा हो, उसे ही जो है विकासशील देश कहा जाता है। एशिया के ज़्यादातर देश अगर देखा जाए वैश्विक स्तर पर जो है तुलनात्मक अध्ययन के संदर्भ में, तो वो विकासशील देशों की श्रेणी में आते हैं। और इसी तरीके से वहां पर 3 पॉइंट इंपॉर्टेंट बनता है, अगर इसको हम इस तरीके से देखने का प्रयास करें। एक तो ये हो जाता है विकसित देश, ये हो जाता है विकासशील देश, और ये हो जाता है अल्प विकसित देश। अल्प विकसित देश, विकासशील देश और विकसित देश। तो हम लोगों की स्थिति कहीं ना कहीं बीच की स्थिति बनती है। यहाँ से निकल के यहाँ तो हम लोग पहुँच गए हैं, लेकिन अभी यहाँ से निकल के यहाँ पहुँचना बाकी है। एशिया का एकमात्र देश जापान है जो कि विकसित देशों की श्रेणी में आता है। उसने अपने देश की संसाधनों का जो है, यानी कि मानवीय संसाधनों का जो है, इतना प्रशिक्षण के माध्यम से उन्नत बना दिया है कि वो दूसरे देश से भी प्राकृतिक संसाधनों का आयात करके उनसे बेहतर किस्म के जो है प्रोडक्ट्स का जो है प्रोडक्शन यानी कि उत्पाद का उत्पादन कर रहा है, जिससे वो जो है विकास के उच्च स्तर पर पहुंच गया है।
इन्हीं विकासशील देशों को ही जो है या एशिया, अफ्रीका या ऐसे देश जो द्वितीय विश्व युद्ध के बाद स्वतंत्र हुए, उन्हें तीसरे दुनिया का भी देश कहा जाता है। तीसरी दुनिया के देशों से ही तात्पर्य है कि वो जो है विकास की दौड़ में पीछे हुए हैं। प्रथम दुनिया के देश और द्वितीय दुनिया के देश का भी सवाल उत्पन्न होता है, तो इसके अंतर्गत जो है क्रमशः पूंजीवादी देश, समाजवादी स्वरूप के देश और तीसरी दुनिया के अंतर्गत जो एशिया, अफ्रीका और लैटिन अमेरिका यानी कि दक्षिणी अमेरिका के ज़्यादातर देश इसमें आते हैं, कुछ कैरेबियन कंट्री आते हैं, इनको मिलाकर के तीसरी दुनिया का देश कहा जाता है, जो विकास की दौड़ में अभी भी काफ़ी पीछे हुए हैं। तो ये स्थिति होती है विकासशील देशों में, यानी कि जहाँ पर उनके प्राकृतिक एवं मानवीय संसाधन विकास की दौड़ में कुछ आगे बढ़ चुके होते हैं, लेकिन विकास के उच्च स्तर को अभी तक प्राप्त नहीं किया होता है, उसे ही हम विकासशील देशों की श्रेणी में रखते हैं। भारत की स्थिति या भारत की अर्थव्यवस्था के संदर्भ में अगर देखें तो यहाँ पर प्राकृतिक संसाधन और मानवीय संसाधन, प्राकृतिक संसाधन एवं मानवीय संसाधन ये दोनों ही पर्याप्त मात्रा में जो है मौजूद हैं, परंतु यहाँ पर दो समस्याएं हैं। एक तो पूंजी की समस्या है और दूसरा जो है तकनीक की समस्या है। हम तकनीक न होने के कारण से जो है मानवीय संसाधन विकसित नहीं है, इसलिए तकनीक हमारे यहाँ डेवलप नहीं हो पा रहा है। और इसी तरीके से जो है ये प्राकृतिक संसाधनों से संबंधित जो है पूंजी है कि जब हमारे पास जो पूंजी होगा तभी हम कोई उद्यम प्रारंभ कर पाएंगे और उन प्राकृतिक संसाधनों का प्रयोग कर पाएंगे। तो यहाँ पर मानवीय संसाधन, प्राकृतिक संसाधन, पूंजी और तकनीक ये बहुत ही नज़दीक से जुड़े हुए हैं। और किसी भी देश में अगर हम देखेंगे जो कि विकसित देशों की श्रेणी में है, पूरे विश्व में अगर जो है तुलना करके देखते हैं तो ये चारों ही स्थिति उच्चतम स्तर पर पाई जाती है। भारत में ये दोनों ही प्रचुर मात्रा में जो विद्यमान है, लेकिन इनके कौशल की समस्या है। हालांकि वर्तमान समय में कई प्रकार के जो है कौशल से संबंधित जो है कार्यक्रम संचालित किए जा रहे हैं, जिससे देश के मानवीय संसाधनों को कुशल बनाया जा सके और तकनीक का प्रयोग करने में यही जो है कौशल जो है मानवीय संसाधन या कुशल मानवीय संसाधन ही सक्षम हो पाता है। और पूंजी का विकास भी इसी तरीके से, पूंजी हमेशा बचत पर निर्भर करती है और बचत हमारे आय पर निर्भर करता है और आय के लिए लोगों का रोजगार या बिजनेस में होना आवश्यक है। तो इसलिए जो है ये सभी चीज़ें एक दूसरे से जुड़ी हुई हैं और इनमें से जो भी फैक्टर उच्चतम स्तर पर होता है वो विकास से विकसित हो जाता है और जहाँ पर जो है ये अपने मध्यवर्ती या निम्न स्तर पर होता है वो विकासशील या अल्प विकसित हो जाता है। तो उम्मीद करता हूँ कि जो है ये विश्लेषण आपको विकासशील देशों के स्वरूप और उसकी परिभाषा को समझने के लिए महत्वपूर्ण होगा। भारत भी जो विकासशील देशों की श्रेणी में आता है। अभी यहाँ पर एक टॉपिक और बचता है कि समाजवादी। अगर भारत की राजनीतिक एवं आर्थिक ढांचे की बात किया जाए तो ये जो है समाजवादी है।
यद्यपि प्रारंभ से ही अगर देखा जाए तो उसका जो दिशा था वो कहीं ना कहीं इस तरीके था। यद्यपि भारतीय संविधान में भी समाजवादी शब्द का प्रयोग नहीं किया गया था और बाद में जाकर के जो है इसे भारतीय संविधान में दो अन्य शब्दों के साथ समाजवादी ढांचे का भी जो प्रयोग किया गया। बेसिकली समाजवादी जो देश होते हैं उससे भारत किस तरीके से भिन्न है। भारत को अगर केवल ये कहा जाए कि समाजवादी देश है तो ऐसा नहीं है। भारत की राजनीतिक एवं आर्थिक ढांचा समाजवादी है। यहाँ पर देश का समाजवादी होना और ढांचे का समाजवादी होना दोनों में अंतर है। कहने का मतलब यह है कि भारत में जो है निजी क्षेत्र या पूंजीवादी क्षेत्र, इन दोनों को भी जो है लाया गया है, इनके भी महत्व को स्वीकार किया गया है। देश में कई बड़े बड़े पूंजीपति हैं जो कि अपने उद्यम, साहस और पूंजी तकनीक का प्रयोग करते हुए विभिन्न क्षेत्रों में उत्पादन को बढ़ावा दे रहे हैं, राष्ट्र के विकास में भी योगदान दे रहे हैं, क्योंकि उनसे देश को टैक्स प्राप्त होता है। लेकिन समाजवादी जो देश का स्वरूप है, जो देश का उद्देश्य है, जो देश की भावना है, वो कहीं ना कहीं जो है समाजवाद को इसलिए व्यक्त करता है क्योंकि देश जो है कल्याणकारी जो है राज्य की स्थापना करता है, संविधान एक कल्याणकारी राज्य की स्थापना करता है और विभिन्न प्रकार के पूंजीवादी, विभिन्न प्रकार के औद्योगिक घरानों से जो इनकम सरकार को प्राप्त होती है वो समाज के तृणमूल स्तर पर रहने वाले लोगों या कमजोर लोगों के जीवन को बेहतर बनाने के लिए विभिन्न प्रकार की योजनाओं को संचालित करने के रूप में व्यक्त होता है। तो ऐसी स्थिति में देश जो है समाजवादी नहीं है, बल्कि देश का आर्थिक एवं राजनीतिक ढांचा जो है वो समाजवादी है, जहां पर पूंजीपति या जो है निजी क्षेत्र के भी अस्तित्व को स्वीकार किया गया है और उनसे प्राप्त होने वाले आय को समाज के निचले तबके के लोगों के जो है जीवन को बेहतर बनाने के लिए प्रयोग में लाया जाता है। तो एक ऐसा राजनीतिक और आर्थिक ढांचे वाला देश जहां पर पूंजीपति एवं निजी क्षेत्रों के भी अस्तित्व को स्वीकार किया जाता है और उनसे प्राप्त होने वाले आय से समाज के निचले तबके के लोगों के जीवन को बेहतर बनाने का प्रयास किया जाता है, वही देश की जो राजनीतिक और आर्थिक व्यवस्था समाजवादी ढांचे के अंतर्गत जो है आती है। तो यहाँ पर जो है ये जो है शब्द लिखना ज़्यादा समीचीन, प्रासंगिक और रिलेवेंट होगा। तो इस लेक्चर में आप लोगों ने बेसिकली देखा कि इसके पूर्व में हम लोग अर्थशास्त्र के NCERT के विभिन्न प्रकार के चैप्टर का अध्ययन किया था, जो कि अर्थव्यवस्था के अब से प्रारंभ होने वाले चैप्टर को समझने में आपका मदद करेगा। यदि अभी तक आप लोगों ने उसको नहीं देखा है तो इस सिविल सेवाओं के पाठ्यक्रम पर आज से प्रारंभ होने वाले अर्थव्यवस्था के इस चैप्टर को समझने के लिए पूर्व के कक्षा 9 और 10 के NCERT के इकोनॉमिक्स के विभिन्न चैप्टर्स को भी आप लोग देख सकते हैं, जिससे इसे समझने में न केवल मदद मिलेगा बल्कि मुख्य परीक्षा के प्रश्न को भी सॉल्व करने में आपको मदद मिलेगा। तो आज के लेक्चर में हम लोग पूर्व के जो है NCERT के अर्थशास्त्र को अर्थशास्त्र की परिभाषा के रूप में और उस परिभाषा से अर्थव्यवस्था के परिभाषा, उसका एक सामान्य परिचय और भारत की अर्थव्यवस्था के स्वरूप को जो है यहाँ पे समझने में मदद की। तो आज के लेक्चर में बस इतना ही, और पुनः अगले लेक्चर में हम भारतीय अर्थव्यवस्था के जो है विकास एवं भारतीय अर्थव्यवस्था की विशेषता नामक टॉपिक को प्रारंभ करते हैं, जो कि भारतीय अर्थव्यवस्था का एक महत्वपूर्ण चैप्टर है। तो उम्मीद करता हूं कि ये टॉपिक आपको जो है अर्थव्यवस्था को समझने में जो मदद करेगा। अन्य विषयों के साथ आप इस चैप्टर का बेहतर ढंग से जो अध्ययन करते रहिए। पुनः अगले लेक्चर में एक नए टॉपिक के साथ आपसे मिलेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।